अधिवक्ता Umesh Suman आपके समक्ष आज कानून की कुछ विस्तृत जानकारी दूँगा। ये कानून की विस्तृत जानकारी होगी घरेलू हिंसा के तहत अधिनियम 2005। ये कानून हमारे पार्लियामेंट में पास हुआ और 26 अक्टूबर 2006 को ये पूरे हिंदुस्तान में लागू हुआ और उसके बाद ये कानून एक महिलाओं के लिए रीढ़ की हड्डी साबित हो रहा है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, लगभग 70 प्रतिशत महिलाएँ और वीमेन हमारे भारत के समाज में शोषण और प्रतिशोषण और एक स्त्रियों के प्रति घृणा का व्यवहार पेश किया गया है इस समाज के द्वारा और उसके बाद ये कानून को बनाया गया और जनता के समक्ष लाया गया। और सबसे पहले ये कानून 2005 में बना और उसके बाद इसमें कुछ कुछ अमेंडमेंट होती रही। पर ये कानून बनने की सबसे बड़ी बात यह है कि महिलाओं को इस कानून की वजह से अपने अधिकार, सम्मान और एक अपमान, अपमानहित ज़िंदगी को सही तरीके से जीने के लिए ये कानून मिला। और इस कानून में क्या होता है कि महिलाओं के प्रति कोई उत्पीड़ना, प्रतिपीड़ना या कोई मारपीट या कोई उनके खिलाफ कोई अश्लील बातें करना या उनके साथ मार कुटाई करना या कोई वायलेंस करना, तो इसमें क्या होता है कि महिलाएँ मैजिस्ट्रेट के सामने, जज के सामने या तो खुद पेश हो सकती है या अपने एडवोको, एडवोकेट को, वकील को लेकर कचहरी में पेश हो सकती है। और इसमें संरक्षण अधिकारी का भी एक अहम रोल होता है। वो एक संरक्षण अधिकारी भी एक मीडिएटर या आप कह सकते हैं कि वो भी एक महिलाओं के प्रति लाभहित का एक कार्य करता है। और जो ये कानून है, ये लगभग जब भी आप कचहरी में महिलाएँ एप्लीकेशन पेश करती है तो विद इन ये केस कचहरी में साठ दिन के अंदर ही ख़त्म हो जाते हैं, क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन होती है कि भी इन केसों को जल्दी से जल्दी ख़त्म किया जाए और पीड़ित महिलाओं को एक सम्मानजनक ज़िंदगी जीने की डायरेक्शन दी जाए। और सुप्रीम कोर्ट का एक इसमें बहुत ज़्यादा अहम रोल रोल और साथ में मजिस्ट्रेट, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट और सुप्रीम कोर्ट के जजों का भी इसमें एक अहम रोल रहता है। और साथ में इसमें इस कानून के तहत जो इस कानून को नहीं मानता है या कोई <clears throat> निरतिरार करता है तो इसमें क्या होता है कि इसमें जेल जेल में भी जाना पड़ सकता है। इसमें जो इस कानून का उल्लंघन करता है या कोर्ट के ऑर्डर पास होते हैं, जेल में भी जाना पड़ सकता है। और साथ में उसे जुर्माना भी इस इस कानून के तहत देना पड़ सकता है। और ये एक जो ये कानून है, ये एक रे ऑफ़ होप आया है महिलाओं के लिए हमारे समाज में, क्योंकि पिछले कई दशकों से हमारी महिलाएँ घर के अंदर उत्पीड़ना और प्रतिपीड़ना और एक मार कुटाई का जो एक सिलसिला चला हुआ था, उसको रोकने के लिए ये कानून 2005 में बनाया गया। और उसके बाद महिलाओं ने भी कानून की जानकारी होने के बाद अपने हितों और राइट्स को भी समझा और मजिस्ट्रेट के थ्रू अपने बचाव में एप्लीकेशनें पेश की। और साथ में मैं एक बात इस कानून के तहत ये बताना चाहूँगा, इस कानून में महिलाओं को एक न्यू डायरेक्शन और साथ में राइट और उनके जो फंडामेंटल राइट्स के बारे में भी हल्की हल्की जानकारी दी गई है। और इस कानून में क्या होता है कि महिलाओं को उन्नीस जब से हमारा देश आज़ाद हुआ है 2000 तक बहुत सारी जिल्लत, बहुत सारी उत्पीड़ना या पुरुषों द्वारा की गई मारपीट या पुरुषों द्वारा की गई एक सिस्टम को ख़राब करना। तो 2005 के बाद ये उन्हें एक रे ऑफ़ होप और एक उनके प्रति न्यू डायरेक्शन सुप्रीम कोर्ट ने भी भेज दी और साथ में जितने भी हाई कोर्ट है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है और सबॉर्डिनेट कोर्ट है, हर कोर्ट को सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन है कि जो भी महिला उत्पीड़न वाले केसेस है, इन्हें जल्दी से जल्दी निपटाया जाए और साथ में महिलाओं को उनके राइट के प्रति जागरूक और उनको जल्दी से जल्दी कोर्ट कोर्ट के द्वारा मुआवजा और और उनके प्रति एक सहानुभूति दिखाई जाए। मेरे इस वीडियो को सब लोग अधिक से अधिक से अधिक शेयर करें और मेरा you YouTube channel को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। सही है।